नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं Oflotas-OZ Tablet के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक Use के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में Oflotas-OZ Tablet use किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके Dose के बारे में, उसके Side effects क्या होते हैं, Warning एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या होते हैं, उसकी डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर के अंदर। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो मेडिसिन कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो आप डिटेल देख सकते हैं मेडिसिन कोर्स के, कि जैसे आज हम यहाँ पे Oflotas-OZ के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखे मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमारी ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो आप समझते हैं Oflotas-OZ Tablet के बारे में। तो ये कॉम्बिनेशन मेडिकेशन है, दो एंटीबायोटिक का उसके अंदर कॉम्बिनेशन है। एक एंटीबायोटिक है जिसका नाम है Ofloxacin की जो 200 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट होता है, और दूसरा Ornidazole की जो 500 मिलीग्राम जितना इस टैबलेट में प्रेजेंट है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो INTAS PHARMACEUTICALS जो है उसके मैन्युफैक्चर है। तो अब रोल देखिए Ofloxacin क्या है। तो Ofloxacin जो है वो फ्लोरोक्विनोलोन क्लास का एंटीबायोटिक ड्रग है और ये फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन कही जाती है कि जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए Use किया जाता है। उसी तरह से Ornidazole की हम बात करें तो वो एक एंटी प्रोटोजोअल ड्रग है जो अलग अलग प्रोटोजोअल इन्फेक्शंस होते हैं या फिर एंटी एमोबिक एक्शन के लिए भी वो Use किया जाता है। मतलब कि जो परजीवी संक्रमण होते हैं तो उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन जो है वो Use की जाती है। और उसके पास एंटी एमोबिक भी एक्शन है, एंटी प्रोटोजोअल एक्शन है और नाइट्रोइमिडाजोल क्लास का ये एक एंटीबायोटिक ड्रग है कि जो बहुत सारे परजीवी संक्रमण जैसे कि समझो किसी को ट्राइकोमोनियासिस के कंडीशन हुई है, अमीबायसिस के कंडीशन है, जियार्डियासिस के कंडीशन, तो सभी मेडिकल कंडीशंस को ये ट्रीट करता है। अब लेबल की स्टडी करते हैं यहाँ पे, तो ये आरएक्स मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहेगी। दो मेडिकेशन का कॉम्बिनेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं, Ofloxacin एंड Ornidazole, और Oflotas-OZ जो है वो कंपनी ने उसका ब्रांड नेम रखा हुआ है। INTAS फार्मास्यूटिकल उसके मैन्युफैक्चर है। 200 mg Ofloxacin रहता है और 500 mg Ornidazole, और schedule H prescription based drug रहेगी। सो जब भी कोई उसको रिटेल में बेचता है तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको जो है वो बेचा जाता है। तो खास ये ध्यान रखना है कि प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही आप उसको Use करना होता है। सेकंड हम बात करें उसके बेसिक Use की, तो सबसे पहला उसका बेसिक Use है डायरिया के अंदर, कि जो दस्त की कंडीशन हम कहते हैं या फिर अतिसार की कंडीशन कहते हैं, वाटरी डायरिया कहते हैं, लूज मोशन कहते हैं, तो उसमें यह मेडिकेशन जो है वो काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है। सेकंड हम देखें उसका Use तो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए ये कॉम्बिनेशन काफ़ी असरदार साबित होता है। तीसरा, जो इंटेस्टाइन्स में इन्फेक्शंस होते हैं उसको भी ये ट्रीट करता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन से आपको गोनोरिया की कंडीशन है, जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है या फिर जो जेनिटल्स होते हैं वहाँ पे कोई इन्फेक्शन हुआ है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन है, मतलब कि कोई पेट में इन्फेक्शन हुआ है, तो उसमें भी ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है। फिर अमीबायसिस की कंडीशन है, जियार्डियासिस है, ट्राइकोमोनियासिस, बैक्टीरियल वेजिनोसिस की कंडीशन है, इन्फेक्टेड गम्स है, डेंटल एब्सेसिस की कंडीशन है या फिर एच पाइलोरी इन्फेक्शन, मतलब कि बहुत सारे Use है उसके। तो जितने भी अलग अलग परजीवी के कारण होने वाले संक्रमण एज वेल एज जो बैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रमण को ट्रीट करने के लिए Oflotas-OZ Tablet जो है वो Use किया जाता है। अब उसके Dose की हम बात करें तो एडल्ट Dose सबसे पहले यहाँ पे देखें तो Ofloxacin या फिर Ornidazole दोनों दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। तो उनका जो Dose है कि 200 मिलीग्राम दिन में दो बार, एज वेल एज Ornidazole 500 मिलीग्राम दिन में दो बार। तो यहाँ पे आप देखो तो ये टैबलेट के अंदर कॉम्बिनेशन इस तरह से है, 200 mg Ofloxacin है, 500 mg Ornidazole है। तो पेशेंट जो है वो दिन में एक या फिर दो टैबलेट खा सकते हैं। अगर कोई लोअर Dose से ट्रीटमेंट स्टार्ट करता है तो वंस अ डे भी ये एक टैबलेट ले सकता है या फिर दिन में दो बार भी वो खा सकता है। और दो Dose के बीच में एटलीस्ट 12 घंटे का टाइम इंटरवल रखना चाहिए। और चाइल्ड Dose की हम बात करें तो जो एडल्ट Dose है उससे हाफ कर देना चाहिए बच्चों के लिए। उसके कुछ Side effects होते हैं, जैसे कि कोई ये मेडिकेशंस लेता है तो उसको ये लेने के बाद डिजीनेस जैसा फील होता है, फिर सिर दर्द होता है, सिर चकराता है, पेट अपसेट हो जाता है, मतलब कि कई बार एसिडिटी जैसा फील होता है, और हार्ट बर्न जैसा फील होता है, सीने में जलन जो कंडीशन हम कहते हैं। कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग हो जाती है, भूख कम हो जाती है। कुछ लोगों को ये मेडिकेशंस के साइड इफेक्ट, अगर ये मेडिकेशन सूट ना करे तो डायरिया ठीक होने के बजाय और ज़्यादा डायरिया हो सकते हैं, या फिर कुछ लोगों को उसके कारण कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है। और मेटालिक टेस्ट जैसा कुछ लोग फील करते हैं ये मेडिकेशंस को लेने के बाद। प्रेगनेंसी के दौरान उसकी हम बात करें तो प्रेगनेंसी में ये सेफ है या अनसेफ, तो प्रेगनेंसी कैटेगरी सी है। और जो फीटस होते हैं, जो एनिमल स्टडी के दौरान जो देखने को मिला कि जो फीटस होता है उसके ऊपर जो है वो हार्मफुल इफेक्ट देखने को मिले थे, तो ह्यूमंस के अंदर भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो खासकर आपको सेफ साइड रहना है और प्रेगनेंसी के दौरान ये मेडिकेशन को जो है वो कम्प्लीटली जो है वो आपको अवॉइड करनी है। तो प्रेगनेंसी में उसको Use ना करें और आपके गायनेकोलॉजिस्ट की सलाह जरूर दे कि अगर कोई आपको ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब करता है। Warnings की हम बात करें तो ये मेडिकेशन लेना तुरंत बंद कर देना चाहिए। अगर आपको फेंटिंग जैसा फील होता है, मतलब कि पेशेंट बेहोश हो जाता है, उसको चक्कर आने लगते हैं और लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस जैसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है। सेकंड, ब्रीथिंग करने में किसी को डिफिकल्टी होती है, स्वेलो करने में डिफिकल्टी होती है, मतलब कि किसी चीज़ को निगलने में दिक्कत आती है, या फिर चेहरे पे सूजन आ जाती है, लिप्स के ऊपर सूजन आ जाती है, तो उसका मतलब ये हुआ कि आपको ये दोनों में से किसी भी एक इंग्रेडिएंट की एलर्जी या फिर दोनों की एलर्जी है। तो ऐसे कंडीशंस में ये मेडिकेशन को लेना जो है वो तुरंत बंद कर देना चाहिए।
कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो किसी को डायरिया हुआ है, पर डायरिया होने का रीजन मान लो क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया है, तो उस दौरान ये मेडिकेशन को यूज नहीं करनी चाहिए। फिर किसी को डायबिटीज है और डायबिटीज में ब्लड शुगर लेवल जो है वो काफ़ी लो रहता है, तो ऐसे लोग भी ये मेडिकेशन को यूज ना करें। पोटेशियम की मात्रा कम है शरीर में, सीजर मतलब कि किसी को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, और लंग्स, किडनी या फिर हार्ट ट्रांसप्लांट के पेशेंट है, या फिर पेरिफेरल न्यूरोपैथी का कोई पेशेंट है, या फिर जिसका लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा, लीवर डिसीज के पेशेंट है, तो वो लोग ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। दूसरे कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम देखें तो किसी को नाइट्रोइमिडाजोल डेरिवेटिव्स कंपाउंड की एलर्जी है या फिर फ्लॉक्सासिन्स की एलर्जी है, तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। और सेंट्रल नर्वस सिस्टम रिलेटेड कोई बीमारी है, एपिलेप्सी का पेशेंट है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस का पेशेंट है, लीवर डिसीज है, तो ऐसे सभी कंडीशंस में ये मेडिकेशंस को यूज़ नहीं करते। तो ऐसे ही डिटेल में सीखे किसी भी दवाई के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं कि जो disease and medicine related course है और उसका STUDY MATERIAL है, पीडीएफ वगैरह आप एक्सेस कर सकते हैं PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Good luck and all the best.